माइक ऑफ रखेंगे सब लोग। योगांश, हम्म चलिए कल के लेक्चर में, ये हमारा लेक्चर नंबर सेवन है, सिग्नल एंड सिस्टम। इसमें हम देखेंगे टाइप शिफ्टिंग प्रॉपर्टीज़ का advance. T plus minus tau, minus था, कम कर रहे हैं ना जी, तो डिले, तो right hand side signal shift होता है। टी प्लस टी not, और बड़ा करना है, दिख रहा है, टी प्लस टी not, तो क्या होगा जी, एडवांस होगा सिग्नल, और कौन सा साइड शिफ्ट होगा, left hand side for t greater than zero. समझ में आया सबको? यहाँ तक क्लियर हो गया? शिफ्टिंग कर लोगे सभी लोग बताएंगे, ठीक। जैसे ये हमारा सिग्नल था एक्स ऑफ टी, तो इसको थ्री से डिले करोगे, ठीक है, वंस, तो ये सिग्नल था। अब हमने माइनस टी करना है, तीन पीछे हो जाएगा ना जी। अब चालू कहाँ से, देखो पहले जीरो से चालू हो रहा था और दो पे ख़त्म हो रहा था। जैसे तुम लोग देखो, आज तुम पढ़ना चालू किए, दो घंटा पढ़े ख़त्म हो गया, और नहीं पढ़ोगे तो पीछे हो जाओगे ना जी। देखो पीछे हो गए, तीन से चालू किए, पाँच में ख़त्म किए। समझ पाए योगांश? क्लियर हुआ अब? हम्म आगे कल मैंने फिर है ना, माइक ऑफ रखो। हम्म टाइम शिफ्टिंग यहाँ तक कंप्लीट है सबको। अब इसी में प्लस करूंगा तो क्या हो जाएगा जी, एडवांस हो जाएगा। मतलब पहले से पढ़ के आओगे तो मेरे को मेहनत कम करना पड़ेगा ना जी। कुछ बच्चे एडवांस होते हैं इस तरीके से, पहले से पढ़ के आते हैं, ठीक है ना। इसलिए बोलता हूँ, है ना, गाना भी है, आने के पहले जाने के बाद, आती है आती है तेरी तेरी याद। सुने हो गाना? तो ये गाना तुम्हारे लिए है, ठीक है जी, आने के पहले और जाने के बाद। हम्म देखो ये कल बताया था, क्लियर हुआ कैसे जी बताएंगे सात्विक।
हम्म अब कर लोगे? कोई भी सिग्नल दूंगा तो प्लस माइनस कर लोगे? चलो देखते हैं। हम्म हो जाएगा ना। देखो ये शॉर्टकट ट्रिक भी बताया था आपको, अगर आप ये समझ में गए हो गए तो ये ट्रिक भी बताया था मैं, ये ट्रिक याद रखना है। अगर देखो ध्यान से, तुम लोग ध्यान दो इधर, राइट शिफ्ट कब हो रहा है? हाँ वेरी गुड, ऐसी कंक्लूजन्स है उसी को याद रखना है सबको, ठीक है जी। सात्विक देखो ये दोनों अलग अलग साइन है तो राइट शिफ्ट हो रहा है, और सेम साइन होगा तो लेफ्ट शिफ्ट। क्लियर? हम्म लेफ्ट मतलब एडवांस, राइट मतलब डिले। ठीक ठीक, क्लियर हो गया। नेक्स्ट स्केलिंग, स्केलिंग बताया था, तो स्केलिंग में क्या बताया था जी? कंप्रेस और एक्सपेंड। कंप्रेस कब होगा? जब के का वैल्यू ग्रेटर देन वन होगा, और एक्सपेंड कब होगा? लेस देन वन। ठीक है, कल बताया था एग्जाम्पल, क्लियर हुआ ये सब? हाँ देखिए अब ये एक सब ठीक, इसका मैग्नीट्यूड दस है तो दस हर जगह दस है, देख रहे हो। हम लोग मैग्नीट्यूड को कुछ भी नहीं कर रहे हैं, हम लोग केवल किस में ऑपरेशन लगा रहे हैं? केवल और केवल टाइम में, तो मैग्नीट्यूड सेम रहेगा, पहले दिमाग में रखो। अब देखो टू टी कर रहा हूँ तो इसको क्या करना पड़ेगा, बता रहे हैं डिवाइड बाई टू, डिवाइड करना पड़ेगा, और डिवाइड है तो मल्टीप्लाई। हम्म ठीक, क्लियर हो गया ना सबको? ठीक, ऐसे रिवाइज क्या करो, केवल आगे बढ़ने से मतलब नहीं है ना, रिवाइज भी करना जरूरी है। और एरिया भी क्या हो रहा है एक्सपैंड करने से, बताओ। एक्सपैंड मतलब बढ़ेगा, कंप्रेस मतलब घटेगा। क्लियर है ना जी? देखो टू से टी किए, टू टी किए, तो एरिया डिवाइड बाई टू हो गया, और यहाँ पर टी बाई फोर किए तो फोर से इंटू हो गया, समझ पाए ना?
क्लियर हुआ सबको? हम्म चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर भी अब जब डिस्क्रीट सिग्नल है तो क्या होता है जी, डिस्क्रीट सिग्नल केवल कहाँ पर रहता है वैल्यूज, इंटीजर्स पे रहता है, तो ये खत्म। जो नॉन इंटीजर्स है उसके वैल्यू क्या हो जाएगी, वेनिश हो जाएगी। उसे क्या बोलते थे हम लोग, डेसिमेशन इन टाइम और इंटरपोलेटेड या इंटरपोलेशन इन टाइम। क्लियर हो गया सबको यहाँ तक? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये एक्स ऑफ टी सिग्नल है, इसको मैंने एक्स ऑफ माइनस टी करना सिखाया था, समझ पाए सब लोग? कैसे होगा आंसर बना लेगा? इसलिए लाइव क्लास जरूरी है। देखो ये एक्स ऑफ टी सिग्नल है, सब लोग देखो ध्यान से। अब एक्स ऑफ माइनस टी करना है, देखो योगांश ध्यान से। अभी हम लोग ये देखो जो माइनस है वो कहाँ पर चला गया, प्लस, अब प्लस है माइनस में चला, फोल्ड हो गया इधर से इधर, आया समझ में? तो टाइम को उल्टा कर देना है, बस इतना ही तो है। समझ पाया? जस्ट उल्टा, reverse, reversal of time, minus कर दिया ना, तो माइनस वाला प्लस में और प्लस वाला माइनस में, पलट गया सिग्नल। अब आया समझ में? अब क्या करना है, मेरे को डिले करना है एक से, तो डिले करेंगे तो क्या हो जाएगा जी, जैसे माइनस है तो प्लस करना पड़ेगा, बताया था, जस्ट उल्टा। क्लियर हो रहा है सबको? क्लियर हो गया ना? इस तरीके से बना। तो आपके एग्जाम में बस इतना ही पूछेगा, इस तरीके से। क्लियर? किसी को डाउट यहाँ तक? आगे बढ़ें, ये सब बन जा रहा है। कुछ आगे का आंसर बताऊं? चलो ये सब क्लियर है। हम्म और कुछ क्वेश्चन दिया था मैंने, बनाए जी? हम्म पर एक कुछ हाँ ट्रिक दिया था, ये जब भी अगर इस तरीके का सिग्नल है थ्री टी प्लस वन, तो पहले क्या करोगे, शिफ्ट करोगे, फिर स्केलिंग। इसमें क्या होगा, हम्म पहले ये सब कंसेप्ट को धीरे धीरे समझो, फिर क्वेश्चन बनेगा। चलो किस तीसरा, चलो क्या पूछा था तीसरा देखते हैं। थ्री टी प्लस वन, ये तो समझा रहा था, थ्री टी प्लस वन। देखो इसी को हमको क्या करना है, थ्री टी प्लस वन। चलो सब लोग सब लोग ड्रॉ किए कैसे जी? चलो देखते हैं। ये सिग्नल है, ये एक हमारा कौन सिग्नल है, एक्स ऑफ टी। तो इसको ड्रॉ करना है three t plus one x off. तो मैंने दो तरीका बताया था, अगर आप इस तरीके से सॉल्व करना है तो क्या करोगे जी, इसमें पहले फर्स्ट क्या करोगे, हाँ शिफ्ट पहले करोगे, तो यहाँ पर प्लस वन है तो क्या करना पड़ेगा सब में, हम्म वेरी गुड। तो ये क्या हो जाएगा, ये माइनस थ्री हो जाएगा और ये प्लस फोर। समझ पाए सब लोग? सॉरी थ्री, जस्ट उल्टा, जस्ट उल्टा, ठीक है जी, जस्ट अपोजिट। तो ये माइनस थ्री मतलब थोड़ा आगे खिसक जाएगा, ये भी आगे खिसक जाएगा और ये इस तरीके से। समझ पाए सब लोग? यहाँ पर माइनस थ्री और क्या होगा आगे प्लस थ्री। तो यहाँ से सिग्नल आ रहा था, इस तरीके से हुआ वो। यहाँ तक क्लियर हुआ सात्विक? अब तीन का गुणा है तो क्या करोगे, डिवाइड कर दोगे। वेरी गुड, तीन को डिवाइड कर दो। चलो बताओ क्या हो जाएगा, फिर थ्री कहाँ से है? हाँ हम्म समझ गया हूँ, धीरे धीरे तो छोटा हो जाएगा, इसलिए मैं जानबूझ के छोटा बनाया हूँ ताकि आप लोग को लगे कि छोटा बन रहा है। ठीक, अब आया समझ में सबको?
बी एस सी अलग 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 बोल रहे इसे, हम्म गलती से निकल गया। ठीक, x of three t plus one. अब समझ में आया सात्विक? हम्म सात्विक क्लियर हुआ? हम्म आगे बढ़े, अभी तो शुरुआत है। हम्म अभी अभी तो चालू हुआ है। हम्म पिक्चर बहुत बाकी है अभी सिग्नल में। इसमें क्या है, तुम लोग पढ़े नहीं हो इसलिए मेरे थोड़ा सा तकलीफ हो रहा है पढ़ाने में। चलो अब आगे बढ़ते हैं। ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर सबको? बना लोगे बाकी? चलो, यूनिट रैंप सिग्नल बताएंगे एक बार इसके बारे में, क्या जानते हैं आप लोग? यूनिट रैंप सिग्नल, इसको डिफाइन करो, पायल डिफाइन कीजिए इसको। और zero, hmm very good, zero otherwise. ठीक, इसको प्लॉट करते थे, कैसा बनता था जी ये? हाँ ठीक, क्लियर, यहाँ तक तो क्लियर है सबको? कैसे जी बताएंगे, सब क्लियर है यहाँ तक? चलो अब इसमें याद रखना, जो भी एम्पलीट्यूड है, एम्पलीट्यूड समझते हो of ramp signal represent what? बताओ जी, क्या रिप्रेजेंट करता है एम्पलीट्यूड, बताओ। एम स्लोप, क्या बताता है वो? स्लोप, हाँ स्लोप बताता है। जैसे हाँ इसी को पूछ रहा हूँ, जैसे y equal to m of x, तो m क्या बताता है? स्लोप को बताता है, स्लोप। ठीक, तो m is a slope, slope मतलब झुकाव, इस तरीके से।
हम्म मैं उसको थोड़ा और थोड़ा और शुद्ध भाषा में बोल दिया, झुकाव है ना, नॉर्मल भाषा में, ठीक है। एक कोण, कोण भी बोल सकते हो, एक्स एक्सिस से बना कोण, ये एक्स एक्सिस होता है, वाई एक्सिस, याद आया सबको? ठीक। अब मेरे को इसको प्लॉट करके बताना है, सब लोग को बताएंगे मेरे को। ये अगर रैंप सिग्नल है, इसको रिप्रेजेंट किससे करते हैं जी? Are of T से। अब मेरे को प्लॉट करके बताना है R of T minus A, कैसे प्लॉट करोगे? R of T plus A. हम्म हम्म बढ़िया। हम्म बन गया जी, सबसे बन गया, बन जाना चाहिए। हम्म इसको प्लॉट कैसे करेंगे? नॉर्मल तरीके से। ये माइनस है, कहाँ चला जाएगा? ए में आगे चला जाएगा ना टाइम में। हम्म हम्म ऐसा बना सबसे। हम्म और इसी तरीके से इसको प्लॉट करोगे तो टी हम्म एडवांस हो जाएगा इस तरीके से। हुआ था ऐसे, ठीक है। R of T plus A, समझ में आ गया सबको यहाँ तक? चलिए, अगर ये समझ में आ गया चलो प्लॉट करके दिखाओ। R of two R T plot करके दिखाओ सब लोग। आर टी इसको डिफाइन भी करोगे।
Are of T मतलब वही है ना जी, रैम सिग्नल दिया हुआ है, ये वाला are of T दिया है आपको, two of R T plot करना है, ठीक, बनाओ। हम्म कैसे करोगे, कैसे प्लॉट किए बताओ, किसका था? हम्म चलो सिखा रहा हूँ। देखो ये आर ऑफ टी है, अब हमको प्लॉट करना है are of to. To मतलब किसको मल्टीप्लाई किया जी? स्लोप को। तो पहले इस तरीके से बनता था, सबको ग्राफ दिख रहा है, ग्राफ पेपर टाइप का दिख रहा है कि नहीं? तो जब ये कितना था जी, जब इसकी प्रवणता एक थी तो दोनों के बीच का जो गैप है ये दोनों बराबर था। हम्म अब जो प्रवणता या फिर स्लोप मैं बताया था, जो भी मैग्नीट्यूड है, जैसे टू टी प्लॉट करोगे तो ये टू क्या बताता है, मैग्नीट्यूड बताता है। तो अभी स्लोप कितना है, वन हो गया। अब स्लोप टू हो जाएगा तो क्या होगा, किधर झुकेगा? स्लोप जानते हो नहीं तुम लोग? हाँ, बस इतना ही है। हम्म यहाँ टाइम तो उतना ही है क्योंकि टाइम जीरो से स्टार्ट हो रहा है, बस ये जो प्लॉट है वो ऐसे बन जाएगा। समझ पाए सब लोग?
ये तो ये बन जाएगा हमारा टू टी। अगर ये टी है तो ये वाला टू टी होगा। अब देख रहे हो यहाँ पर, यहाँ पर टू है तो यहाँ पर वन है, इसका फोर है तो टू है। समझ पाए? अब क्लियर हुआ सबको? तो जब भी रैंप फंक्शन दिया रहेगा टू से मल्टीप्लाई करेगा तो केवल स्लोप को चेंज करना है। ठीक है जी, समझ पाए? मैंने क्या बोला, स्लोप बस को चेंज करना है। ठीक है जी, अगर ये दो ए से गुणा किया है तो केवल हमको स्लोप को चेंज करना है। ठीक है जी, बाकी चालू तो वहीं से होगा। ठीक, आगे बढ़े, क्लियर हो गया सबको? चलो नेक्स्ट है हमारा रेक्टेंगुलर सिग्नल। रेक्टेंगुलर सिग्नल बताया था सबको, रेक्टेंगुलर बताया था ना। इसका थोड़ा सा एडवांस फॉर्म और बता रहा हूँ। तो इसको डिफाइन करते हैं, देखो एग्जाम में किसी भी तरीके से डिफाइन कर सकता है। चलो क्या बताया था इसका, one for minus one to T to one तक, जीरो अदरवाइज, ये बताया था सबको, क्या था? इसी को इस तरीके से भी डिफाइन कर सकता है, वन फॉर मॉड टी। जानते हो मॉड का मतलब माइनस वन और प्लस वन होता है, ठीक है ना जी। तो रिश्ता वही सोचने, T by tau by T. देखो नोटेशन है, दस राइटर हैं, दस बुक है, अपने हिसाब से सब रिप्रेजेंट करते हैं, बात वही है। ठीक है, तो समझना है सबको। ठीक, क्लियर हो गया। वही है, बस इसको इस तरीके से कई बुक में नोटेशन करता है। चलो आगे बढ़ते हैं। अभी तो डायग्राम तो ही रहेगा ना, जैसे बनाए थे हम लोग, डायग्राम तो चेंज नहीं होगा।
डायग्राम याद है सबको? इस तरीके से बनता था। इसको क्या बोला था मैंने? Gate function. हम्म इसको रिप्रेजेंट कैसे कैसे करते हैं? कई बार क्या होता है, अगर दूसरा लिख देगा तो तुम लोग नहीं बना पाओगे। माइनस टाउ बाई टू, और ये इसको टी को टाउ लिख दिया कई बार। हम्म ठीक, तो इसको रिप्रेजेंट करने के दो तीन तरीके हैं। पहला, इसको बोलते हैं ए रेक्ट, रेक्ट मतलब रेक्टेंगल, टी बाई टाउ। तो ये पहला रिप्रेजेंट। जैसे देखो सदानंद, ठीक है, सुनाई दे रहा है तुमको, है ना? तो नाम ला मैं सच्चिदानंद करके सेव कर रहे हैं, और थोड़ा घर में कहते हैं नानू कहते हैं, तो लेकिन है कौन तो ना जी, श्रद्धानंद, ठीक। तो ये तीन नाम है, लेकिन आदमी तो एक है ना, समझ पा रहे हो सब लोग? जैसे हमारे गांव में एक जन आदमी है, जिसका नाम छोटे लाल है और सबसे बड़े आदमी हो घर के, ठीक है। तो नाम में कुछ नहीं रखा है, है ना। इसको ए रेक्ट टी ये भी बोलते हैं। क्या है, अगर इसके जगह ए और पाई लिख दिया और टी बाई टू लिख दिया तो आधे लोग सुने ही नहीं रहोगे। देखो पाई के ऐसे दिखते हैं ना जी, पाई है दिखता है ऐसी, तो ये उसी टाइप का दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं? इसलिए इसको ए पाई टी भी बोलते हैं, पाई सिग्नल, ठीक है, ठीक है ना जी। पाई टाइप का दिख रहा है ना कैसे जी? हम्म ए पाई टी। नेक्स्ट, इसी को एक कैसा टाइप का दिख रहा है और कैसे जी? आपके घर में दरवाजा होगा दो पल्ला के, ऐसे खुलता है ना दरवाजा, तो इसी को गेट फंक्शन भी बोलते हैं, बता चुका हूँ। दूसरा ये हो गया, और तीसरा इसी को रिप्रेजेंट करते हैं ए जी टी। तो ये हो गया gate फंक्शन। तो नाम वही है ना, मतलब सिग्नल वही है, नाम बस अलग अलग है। क्लियर हो गया सबको? तीनों एक ही चीज है, A rect T by tau, A pi T by tau, A G T, है ना। ठीक, जैसे सधन, सचिदानंद और ये नानू, तीनों एक ही आदमी है। उसी तरीके से ये रेक्टेंगुलर सिग्नल। ठीक है, क्लियर हो गया सबको यहाँ तक? हाँ। हम्म नोटेशन है, दस राइटर दस प्रकार का लिखते हैं, सर दर्द हमारे अपन अपन बुक लिख के चल देते। ठीक, क्लियर हो गया। चलो अब प्लॉट करके बताना है। घात का बे कोनो है ना, मुंह फाड़ा टाइप लगा थे। चलो hundred rect T by tau T by four, plot करो सब, कॉपी में प्लॉट करो अपने अपने और भेजो व्हाट्सएप में, चेक कर रहा हूँ मैं तुरंत, जल्दी भेजो, देख रहा हूँ। हाँ अत्यंत समझ जाते, मैं इतना मेहनत क्या करते हैं, हम्म अत्यंत समझना है। ठीक है जी। प्रशांत, नौकरी लगे के बाद नासा में साइंटिस्ट थोड़ी बना सकते हैं, नौकरी लगे के बाद कहते क्या दौड़ लाइट गोलो इसका, समझ गए, लाइनमैन के साथ, फिर खंभा भी चढ़े पड़ी, आधे चढ़ाए कैसा थी आधा, जैसे वहां पर टाउ था तो हमने टाउ बाई टू किया था, तो फोर है तो फोर बाई टू कर देंगे, और हंड्रेड है मल्टीप्लिकेशन में तो हंड्रेड कर देंगे। ठीक, अभी आएगा ना अभी उसके आगे, नहीं नहीं चार है तो चार लिखोगे, है ना जी। फोर टी रहेगा तो कैसे करोगे, पहले स्केल करोगे ना, फोर टी बाई वन है, जैसे कि वन नहीं है, कुछ भी हो सकता है, केवल फोर टी है, एरेक्ट फोर टी, तो टाइम पीरियड होगा ना वन का, कुछ नहीं है तो ठीक है शिवानी, नीचे कुछ नहीं है तो वन है, तो क्या हो जाएगा one by two one by two. अब उसको क्या करेंगे फोर से, तो क्या हो जाएगा, स्केल करोगे फोर से तो कितना हो जाएगा, कितना आ जाएगा बता आगे, फोर टी करेंगे तो क्या आएगा इसके आगे, वो तो टू आ जाएगा। मेरे खेलना ही नहीं है, मैं जा रहा हूँ, ऐसा करिए मैं हिमालय निकल जाऊँ कैसे जी। हाँ देखिए भावेश तुरंत समझ गया। देखो इधर फोर टी का ऐसा लिखा हुआ है, ठीक से वानी, देखो इधर ध्यान से, तो इसका मतलब क्या है, वन बाई फोर है ना इसका मतलब, तो ये one by minus eight two one by eight हो जाएगा। ठीक, क्लियर हुआ? हम्म कृतिक, हम्म चलिए आगे बढ़े, क्लियर हो गया यहाँ तक? हम्म अब आगे बढ़ते हैं। असकटा तो नहीं है? हम्म जो भी रहेगा ना उसको आधा करना है, है ना। जैसे यहाँ चार था तो दो दो कर दिए, वन बाई फोर था तो वन बाई एट एट कर दिए, बस इतना ही है। ठीक है जी, हाँ सेम चीज़ है, डिवाइड बाई टू कर देना। चलो नेक्स्ट, सिंक सबके घर में है कैसे जी? सिंक फंक्शन, सिंक है ना, उसी का एक फंक्शन बना दिए जिसको बोलते हैं सिंक फंक्शन। कैसे जी प्रियंका जी याद है सिंक फंक्शन? बहुत कुछ आएगा अभी, है ना। तो मतलब क्या लगता है ये ऐसे निकल जाते हैं एग्जाम, अभी तो चालू हुआ है, हम्म पढ़ना चालू किया अभी। चलो देखो, किसी को पता है कैसे जी?
हम्म आकाश मनु भाग गए पढ़ <laughs> मेरे को नहीं करना करे भाग गया। तो <laughs> ऑक्टोपस देखे हो? ये ये ऑक्टोपस देखे हो? इस टाइप का रहता है, चाइना वाला जिंदा खा देते हैं। ठीक, इसको क्यों दिखा रहा हूँ? क्योंकि ये जो हमारा नेक्स्ट सिग्नल है ऑक्टोपस टाइप का दिखता है। हम्म दिख रहा है ऑक्टोपस टाइप का, ठीक है जी, that is octopus. आओ सिर बना दो, सिर बना दो सार, अभी रहते तब सिर भी बनती। हम्म सामने में तीन चार पाँच एंड सो ऑन। इधर क्या हो जाएगा जी, minus one minus two minus three, ठीक। That is called sinc function, that is represented by sine pi t divide by pi t, ठीक है जी, और साइन एक्स बाई एक्स ऐसे भी रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक, क्लियर, ठीक है जी। इस पर याद रखेंगे, तो ऑक्टोपस वाला याद रखना, ठीक, बताया था, ठीक। तो आज के लिए इतने रखते हैं, इसके बाद हाँ अभी आगे पढ़ेंगे जी। हाँ, साइन रूल, एल हॉस्पिटल पढ़े हो जी? एल हॉस्पिटल पढ़ाऊंगा इसके बाद, इसका वैल्यू वन होता है, ठीक, कुछ तो याद है। हम्म हाँ हाँ ठीक, पढ़ेंगे अभी, बस अभी मैंने डिफाइन करना सिखाया फंक्शंस को। तो साइन पाई टी बटे पाई टी, तो सिंक फंक्शन याद रखेंगे, दिखता कैसे है, ऑक्टोपस टाइप का, ठीक।
ठीक, आया समझ में, क्लियर हो गया। इसका वैल्यू जीरो होता है for all values of values के लिए, वन होता है केवल और केवल टी इक्वल टू जीरो में। ठीक है, इस तरीके से डिफाइन करते हैं। ठीक है, आज के लिए इतने रखें, इसके बाद नेक्स्ट क्लास कल बताऊंगा अच्छे से। ठीक है, बस इतना नोट कर लेना, बाकी सब लोग इधर।